INW versus AUW semifinal first T twenty match, India women's versus Australia women, Womens World Cup 2023 का सेमीफाइनल मैच जो कि खेले जाने वाला है। और गाइस ये वाला मैच वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 का एक सबसे बड़ा मैच है, क्योंकि जो भी टीम ये वाला मैच जीतेगी वो सीधा पहुंच जाएगी वुमेन्स वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल में। अब गाइस इस बड़े मैच में क्या चेंजेस दोनों टीमों की तरफ से होने वाले हैं, क्या कोई चेंज India वुमेन्स की तरफ से हुआ है, क्या कोई चेंज ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की तरफ से हुआ है, मतलब अपन इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। क्या प्लेइंग 11 आज के मैच में India वुमेन्स की रहेगी, क्या प्लेइंग 11 ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की रहने वाली है, कौन से ग्राउंड पे ये मैच खेला जाएगा, क्या पिच रिपोर्ट रहने वाली है, मतलब ये वाला पिच बॉलिंग सपोर्टिव है या बैटिंग सपोर्टिव है, और इस हाई वोल्टेज मैच जहां पे प्रेशर गाइस बहुत ही हाई रहता है और इस प्रेशर वाली सिचुएशन में वो कौन सा प्लेयर है जो परफॉर्मेंस देने वाला है उसके बारे में बात करेंगे। साथ में आज के मैच में गाइस आप ग्रैंड लीग कैसे विन कर सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे और वो तीन प्लेयर देखेंगे जो आपको आज के मैच में जिताने वाला है। और गाइज इस वाले वीडियो में मैं आपको वो फाइनल टीम दिखाऊंगा जिस टीम के साथ गाइज आज मैं खुद खेलने वाला हूं और कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन देखेंगे। मतलब गाइज अगर आप इस वाले मैच में जा रहे हैं तो आपको पूरा कंप्लीट पैकेज इस वीडियो में मिलने वाला है, मतलब वो सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी जो आपको इस वाले मैच की बेस्ट टीम बनाने में हेल्प करने वाली है। तो गाइज आप सभी भाइयों का श्योर Expert Support फैमिली में बहुत बहुत स्वागत करता हूं और एज ए छोटे भाई के नाते आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट काम गाइज, मेरा टेलीग्राम चैनल है श्योर Expert Support, जहां पे एक लाख पचास हजार से ज्यादा लोग बिल्कुल फ्री में टीम ले रहे हैं। तो यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन और comment सेक्शन में गाइस जाइए, पहले नंबर का लिंक है टेलीग्राम चैनल का, उस पर क्लिक करके आप टेलीग्राम का हिस्सा बन जाइए, जहां पे आपको हर मैच की बिल्कुल फ्री टीम मिलेगी आफ्टर टॉस। और अगर आपको अभी लॉस हो रहा है, अगर आप विनिंग करना चाहते हो तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना, वहां पे ज्वाइन होना बहुत जरूरी है। साथ में गाइस इस वाले वीडियो में आप लोगों के लिए फ्री गिव अवे भी रहेगा और गिव अवे का रूल बिल्कुल सिंपल है, वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक देखना है। इसी वीडियो के बीच में इसी मैच से रिलेटेड एक सिंपल सा क्वेश्चन आएगा, उसका आंसर आपको comment सेक्शन में जाके देना है। अगर आंसर सही है तो प्राइज मिल जाएगा। बट चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना क्योंकि आने वाली जो सीरीज है वो काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो INW versus AUW first semifinal T twenty match, ये खेला जाएगा गाइस न्यूलैंड्स केपटाउन में। और अगर मैं यहाँ के पिच की बात करूं तो यहाँ पे गाइस काफी बाउंस है इस पिच पे, काफी फास्ट बॉलर्स को हेल्प रहती है, बट यहाँ पे स्पिनर्स को भी मदद मिलती है। और यहाँ पे गाइस अगर आप स्कोर देखोगे, अभी मैं आपको लेटेस्ट स्कोर दिखाऊंगा कि यहाँ पे किस तरीके से स्कोर बनता है, तो उसके लिए अपन डेटा देखेंगे। उससे पहले गाइस यहाँ का अगर मैं टी ट्वेंटी स्टैट्स बताऊं तो टोटल पांच मैच गाइस इस ग्राउंड पे खेले गए हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट ने तीन, सेकंड ने दो और एवरेज स्कोर आप देखिए यहाँ पे फर्स्ट बैट करते हुए एक सौ उनतीस का है। और हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करूं, दोनों टीमों के बीच गाइस उनतीस मैचेस खेले गए हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स ने बाईस और India वुमेन्स ने केवल सात मैच ही जीते हैं। वैसे गाइस आप लोगों को भी पता है ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स बहुत स्ट्रांग टीम है वुमेन्स की, और India को इसको हराना बड़ा मुश्किल होगा, कुछ अच्छा परफॉर्मेंस देना होगा जब ही हरा पाएगी। तो ये चीज को ध्यान में रखना। स्कोरिंग पैटर्न की बात करूं तो हर तरह का स्कोर यहाँ पे बनता है, बट यहाँ पे गाइस एक सौ सत्तर से ज्यादा कभी बना नहीं है, तो आप कह सकते हैं कि पिच पे बॉलर्स को भी काफी हेल्प है, खास तौर से जो फास्ट बॉलर्स है उनको भी हेल्प थोड़ी ज्यादा मिलेगी, बट स्पिनर्स का रोल भी इंपॉर्टेंट होगा। क्यों होगा गाइस वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले अगर आपने Telegram channel sure expert support को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो। आप वो मैचेस की टीम भी मिस कर रहे हो जो मैच मैं यूट्यूब पे कवर नहीं करता, बट मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे कवर करता हूं। आपको इसका हिस्सा कैसे बनना है, आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन और comment सेक्शन में जाना है, आपको पहले नंबर का लिंक दिखेगा join Telegram for free teams, उसके नीचे लिंक होगा, क्लिक करके आपको टेलीग्राम का हिस्सा बन जाना है, जहां पे आपको हर मैच की बिल्कुल फ्री टीम मिलेगी आफ्टर टॉस। तो जो भी भाई वीडियो देख रहा है पहले पूरा वीडियो देखे, उसके बाद उसको जरूर से ज्वाइन करे। और अगर लिंक वर्क ना करे तो टेलीग्राम पे सिंपली सर्च कर लेना श्योर Expert Support, आपको मेरा चैनल दिख जाएगा, ज्वाइन कर लेना, आपके लिए ही बनाया है। और अगर वो अगर आपको पसंद आए तो लेफ्ट का ऑप्शन है वहां पे, पर ज्वाइन गाइस जरूर से करना है, मैं मेरी रिक्वेस्ट है। अब देखिए गाइस आपको वेन्यू स्टैट्स बता रहा हूं, अभी रिसेंटली जो दो मैच खेले गए ना लास्ट, वहां पे किस तरीके से पिच ने बिहेव किया है। इक्कीस फरवरी दो हज़ार तेईस को मैच हुआ था यहाँ पे बांग्लादेश वुमेन और साउथ अफ्रीका वुमेन्स के बीच। बांग्लादेश वुमेन्स ने एक सौ तेरह बनाए, साउथ अफ्रीका विकेट वुमेन्स ने एक सौ सत्रह बना दिए, एक भी विकेट नहीं खोया। और इस वाले मैच में पांच विकेट मिले फास्ट बॉलर्स को और एक विकेट मिला स्पिनर्स को। इसके बाद यहीं पर ही मैच हुआ था कि सेम डे का मैच है जिसमें इंग्लैंड वुमेन और पाकिस्तान वुमेन्स के बीच ये मैच हुआ। इंग्लैंड वुमेन ने पहले बैट करते हुए दो सौ तेरह बनाए और पाकिस्तान वुमेन निन्यानवे रन ही बना पाई। और इस वाले मैच में पांच विकेट फास्ट बॉलर्स को और सात विकेट स्पिनर्स को। तो कहीं ना कहीं गाइस मुझे समझ में आ रहा है इस पिच में कि जो टीम बेस्ट होगी ना, जो टीम स्ट्रांग होगी, वो चाहे पहले बैट करे सेकंड बैट करे, वो चीज मैटर नहीं करती, क्योंकि इंग्लैंड वुमेन ने यहाँ पे पहले बैट करके दो सौ तेरह करे और इसी ग्राउंड पर फिर साउथ अफ्रीका वुमेन ने सेकंड इनिंग में बड़ा स्कोर कर दिया।
तो यहाँ पे गाइस मतलब ये एक बैलेंस पिच है जहाँ पे फास्ट बॉलर स्पिनर्स दोनों को हेल्प रहती है और साथ में बैट्समैनों को भी हेल्प है। तो आप कुल मिला के कह सकते हैं कि ये वाला पिच न्यूट्रल पिच है जहाँ पे हर किसी को सपोर्ट है। तो जो बेस्ट 11 है उसी को ही अपने को लेके जाना पड़ेगा आज के 22 में से, और वो 22 में से बेस्ट 11 प्लेयर कौन होंगे वो सब अपन आगे वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले गाइज आपने अभी तक Exchange22 एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो जल्दी से जाके डाउनलोड कर लो, क्योंकि बिल्कुल फ्री में सौ रुपए आप विन कर सकते हैं। कैसे करोगे उसके लिए आपको यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाना है, वहां पे आपको Exchange22 एप्लीकेशन का लिंक दिखेगा, उस लिंक पे क्लिक करके आपको ऐप को डाउनलोड करना है। उसके बाद आपको चार चीजें करनी होगी, bank verification, PAN verification, mail verification और मोबाइल वेरिफिकेशन। ये चार काम करते ही आपको सौ रुपए मिलेंगे और इस सौ रुपए से आप यहाँ पे बिल्कुल फ्री में ट्रेड कर सकते हैं। बेसिकली गाइज ये है क्या, Exchange22 गाइज एक बाय सेल की एप्लीकेशन है जहां पे आप सिंपली प्लेयर्स को बाय और सेल करके विनिंग कर सकते हो। मतलब जो प्लेयर आपको लगता है आज के मैच में अच्छा करेगा उसको बाय करिए और जो प्लेयर आपको लगता है आज के मैच में अच्छा नहीं करेगा उसको सेल करिए। और यहाँ पे गाइस एक ऑफर चल रहा है कि अगर आप हजार रुपए का डिपॉजिट यहाँ पे करते हो तो आपको 20% एक्स्ट्रा कैश मिलेगा, मतलब हजार रुपए के डिपॉजिट पर आपको बारह सौ रुपए मिलने वाले हैं। तो जल्दी से जाइए गाइस Exchange22 ऐप पे खेलिए और यहाँ पे आज के मैच में फ्री गिव अवे भी है और वो कैसे मिलेगा वो मैं आगे बताने वाला हूँ। बट इस ऐप पे थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले और संभल के खेले। अब सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पे आते हैं गाइस, आज के मैच की क्या प्लेइंग 11 है, क्या चेंजेस हो सकते हैं और इसके बाद अपन देखेंगे कि इनमें से कौन से बेस्ट 11 है जो आज के मैच में रखने हैं। इन्हीं में से ही अपन देखेंगे कौन सा बॉलर डेथ में कराएगा, कौन सा प्लेयर पावर प्ले में कराएगा, फिर कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बेस्ट रहने वाला है और क्या फाइनल टीम होगी, सारी चीजें डिस्कस करेंगे। बट अभी तक अगर आपने तीन काम नहीं किए तो जल्दी से जाके कर दो। वीडियो पे लाइक, चैनल सब्सक्राइब और Telegram sure expert support join, जिसका डिस्क्रिप्शन और comment पे पहले नंबर का लिंक है। ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की गाइस प्लेइंग 11 देखते हैं। यहाँ पे बैथ मूनी और एलिसा हेली। एलिसा हेली देखिए लास्ट मैच नहीं खेली थी, बट मुझे लग रहा है इस बड़े मैच में ये कमबैक करेगी, तो ये ओपनिंग पे आ सकती है बैथ मूनी के साथ। इसके बाद Ellyse Perry, Meg Lanning, A Gardner, इसके बाद Tahlia McGrath, Grace Harris, Georgia Wareham, Alana King, Megan Schutt और ड्रेसी ब्राउन। तो ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की गई ये एक्सपेक्टेड प्लेइंग 11 है जो शायद आज के मैच में रह सकती है। हाँ, अगर आज के मैच में भी एलिसा हेली नहीं आती है तो फिर एलिसा पेरी आपको ओपनिंग करती हुई दिखेगी और एनेला सदरलैंड फिर खेलती हुई दिख सकती है।
India वुमेन्स की तरफ से देखिए शेफाली वर्मा और स्मृति मंधाना ये ओपनिंग पे आएगी। इसके बाद हरमनप्रीत कौर, ऋचा घोष, जैमी रॉड्रिगेज, दीप्ति शर्मा, पूजा वास्तेकार, देविका वैद्य, शिखा पांडे, राजेश्वरी गायकवाड़ और रेणुका सिंह ठाकुर। अब देखिएगा इस वाले मैच में है ना बैटिंग ऑर्डर में चेंज होगा। रॉड्रिगेज आपको नंबर तीन पोजीशन पे खेलती हुई दिखेगी, हरमनप्रीत कौर नंबर चार पे, ऋचा घोष नंबर पांच पे। इस तरीके से आपको बैटिंग ऑर्डर देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे मुझे लग रहा है आज के मैच में India वुमेन्स की तरफ से बॉलिंग साइड में एक से दो चेंज हो सकते हैं और ऑस्ट्रेलिया वुमेन की साइड से भी एक से दो चेंज हो सकते हैं। वो क्या चेंज है वो अपन अभी आगे डिस्कस करने वाले हैं। गाइस सबसे पहले अपन चलते हैं विकेट कीपर सेक्शन में। सेक्शन वाइज एनालिसिस करेंगे जिससे अपन पता करेंगे कि आज के मैच के लिए कौन सा प्लेयर बेस्ट आएगा, क्योंकि आपको पता है मेरा वीडियो पूरा कंप्लीट पैकेज रहता है। तो AU-W versus INW semifinal T twenty match का अगर विकेट कीपर सेक्शन देखें तो ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की तरफ से आपको बेथ मूनी ओपनिंग पे दिखेगी। और आपको बता दूं बेथ मूनी है ना India वुमेन्स के अगेंस्ट बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देती है। आप India वुमेन्स के अगेंस्ट इसका रिकॉर्ड देखोगे ना, इसने 20 मैच खेले, सात सौ तिरसठ रन बनाए 48 के एवरेज से। तो कहीं ना कहीं आज के मैच के लिए बहुत ज्यादा पॉइंट आउट वाली प्लेयर है बेथ मूनी, जरूर रख लेना गाइस, क्योंकि India वुमेन्स के अगेंस्ट इसका रिकॉर्ड बहुत अच्छा है। एलिसा हेली की बात करूं, 23 का एवरेज है गाइस इसका भी India वुमेन्स के अगेंस्ट। और अगर इस वर्ल्ड कप में फॉर्म देखोगे पचपन, चौवन, सैंतीस, डेफिनेटली गाइस ये दोनों प्लेयर अगर आज के मैच में खेलती है तो मैं अपनी टीम में डेफिनेटली लेके आऊंगा, क्योंकि हेली और मूनी बहुत अटैकिंग बैट्समैन है। ऋचा घोष की बात करूं नंबर चार पोजीशन पे खेलेगी और गाइस इसको भी है ना ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के अगेंस्ट खेलना बहुत पसंद है। दस मैच खेले, एक सौ नब्बे रन बनाए बत्तीस के एवरेज से। इस वेन्यू पर दो मैच खेले, 75 रन बनाए, तो कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं पैंतीस प्लस का एवरेज है। और अगर आप रिसेंट फॉर्म देखोगे इस वर्ल्ड कप में तो एक लास्ट मैच को छोड़ दीजिए, अदरवाइज सैंतालीस, चौवालीस, इकतीस, इक्यानवे, मतलब गाइस विकेट कीपर सेक्शन काफी टाइट सेक्शन होने वाला है। तीनों के तीनों प्लेयर ऐसे हैं जो लेने लायक है, जिनको आप रख सकते हो। अब मैंने अपनी फाइनल टीम में किसको रखा है वो भी आगे बताऊंगा, बट मेरे हिसाब से तीनों बेस्ट है, मूनी, हेली और ऋचा घोष, तीनों को आप रख सकते हो। यहां पे बात करें गाइस ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के बैट्समैन की। ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की तरफ से सबसे पहला नाम आता है मैग लैनिंग का, नंबर तीन पोजीशन पे खेलेगी। India वुमेन्स के अगेंस्ट एवरेज अगर आप देखोगे लगभग तीस का है। लास्ट तीन मैचों में एक अड़तालीस, इकतालीस, तो बहुत अच्छी फॉर्म में भी है, रिदम में भी है और ये प्लेयर ऐसी है ग्राउंडेड शॉट खेल सकती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि प्रेशर सिचुएशन में भी इसको पता है किस तरीके से खेलना है, तो बहुत अच्छी प्लेयर है। ताइला एमसी ग्राथ की बात करूं नंबर पांच पे खेलेगी और अगर आप इसका भी एवरेज देखोगे India वुमेन्स के अगेंस्ट नौ मैच नौ दो सौ अड़तालीस रन पचास का एवरेज, लास्ट दो मैचों में सत्तावन और आठ, तो आप कहीं ना कहीं गाइस ग्रैंड लीग के पॉइंट आउट से इस पे फोकस कर सकते हो। बट थोड़ा सा क्या है कि लोअर डाउन बैटिंग करेगी तो थोड़ी बैटिंग आने की चांसेस है नहीं, वो थोड़ा डाउटफुल है, बट जीएल के पॉइंट ऑफ व्यू से बढ़िया प्लेयर है। ग्रेस हैरिस की बात करूं गाइस, देखिए इसको एक मैच में है ना बॉलिंग मिली थी, वहां पे इसने दो विकेट निकाले थे, अदरवाइज उतना कुछ खास परफॉर्मेंस निकल के आया नहीं। और आज के मैच में वैसे ही इतने सारे प्लेयर है तो आप किसी को तो ड्रॉप करोगे ही करोगे। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है मैग लैनिंग के साथ डबल टिक वाली प्लेयर है, इसको आपको रखना ही रखना है। डबल टिक का मतलब वो है कि जिस प्लेयर को आपको स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में रखना है। और ताइला एमसी ग्राथ को सिंगल टिक लगा रहा हूं, मतलब आप ग्रैंड लीग के पॉइंट आउट से रख सकते हो, बट अगर आप ताइला एमसी ग्राथ को अपनी टीम में रखो तो फिर इनके टॉप ऑर्डर के प्लेयर्स को ड्रॉप कर देना, क्योंकि अगर ये रन बनाएगी तो कहीं ना कहीं इनका टॉप ऑर्डर रन विकेट जाएगा और India वुमेन्स के बॉलर्स को फिर रखना, क्योंकि वो ही इनके विकेट्स लेने वाले हैं। तो उसी पॉइंट आउट से आपको ताइला एमसी ग्राथ को रखना है। मैंने आपको बता दिया है, आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे बात करें India वुमेन्स के बैट्समैन की, India वुमेन्स की तरफ से सबसे अच्छी फॉर्म में अगर आप देखोगे लास्ट दो मैचों से तो वो है स्मृति मंधाना। ओपनिंग पे आएगी और आप देखिए जब भी कोई बड़ा मैच होता है ना, प्रेशर वाला मैच होता है, वहां पे ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस देती है। और ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के अगेंस्ट आप एवरेज देखिए लगभग इकतीस का है, बट इस वेन्यू पर है ना थोड़ा सा रिकॉर्ड खराब है स्मृति मंधाना का। इस वेन्यू पर दो मैच खेले केवल तेईस रन ही बनाए। तो अगर आप इसको कप्तान और वाइस कप्तान बना रहे हो तो थोड़ा सा रुक जाना, टीम में जरूर रख लेना, बट मेरे हिसाब से कप्तान वाइस कप्तान के लिए रिस्की रहेगी, क्योंकि इस वेन्यू पर उतना अच्छा परफॉर्मेंस रहता नहीं है। और लास्ट दो मैचों में दो हाफ सेंचुरी है, सत्तासी और बारह। हरमनप्रीत कौर की बात करें, इस वेन्यू पर तीन मैच खेले, छिहत्तर रन बनाए, तो कहीं ना कहीं इसका एवरेज ज्यादा बेटर है हरमनप्रीत कौर का स्मृति मंधाना से इस वाले वेन्यू पर। और अगर आप सामने वाली टीम के अगेंस्ट रिकॉर्ड देखोगे तो 27 का एवरेज है। जैमी रॉड्रिगेज का रिकॉर्ड उतना अच्छा है नहीं ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के अगेंस्ट, आप देखिए नंबर पांच पे खेलेगी या हो सकता है नंबर तीन पे आ जाए, बैटिंग ऑर्डर इनका चेंज होता रहता है। और सामने वाली टीम के अगेंस्ट एवरेज देखिए आप सत्रह का है, इस वेन्यू पर तीन मैच खेले 98 रन बनाए और लास्ट पांच मैचों में उन्नीस, तेरह, एक, तिरपन, इकतालीस। तो ये प्लेयर ऐसी है कि जो ग्राउंडेड शॉट खेलती है, ज्यादा चौके छक्के पे कम बिलीव करती है, तो ये मेरे हिसाब से बीस से पच्चीस रन बना सकती है। और शेफाली वर्मा की बात करूं, अभी रिसेंट फॉर्म उतनी अच्छी नहीं है, चौबीस, आठ, अट्ठाईस, तैंतीस, नौ रन, एक विकेट, इस वेन्यू पर दो मैच इकसठ रन। तो यहाँ पे गाइस थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया कि अपन कौन से प्लेयर्स को पिक करके जाए। तो मेरे हिसाब से जो लगता है मुझे कि स्मृति मंधाना को रखना चाहिए, एक बढ़िया पिक है। और दूसरा मुझे लग रहा है कि हरमनप्रीत कौर एज ए कप्तान थोड़ी जिम्मेदारी के साथ खेलेगी आज के मैच में और थोड़े रन बनाने वाली है, तो मुझे लग रहा है ये दोनों प्लेयर्स के साथ रिस्क लिया जा सकता है, एक तो स्मृति मंधाना और हरमनप्रीत कौर। बाकी अगर आपको एक और रखना है तो आप शेफाली और रॉड्रिगेज के साथ भी जा सकते हैं, आपका ऑप्शन ओपन है, आपको किसको रखना है।
गाइस वीडियो पे लाइक कर दिया करो गाइस, प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हम इतना एफर्ट लगा के आपको हर चीज समझाते हैं, हर चीज का डेटा लेके आते हैं, उसके बाद अगर आप लाइक नहीं करोगे ना तो थोड़े डीमोटिवेट हो जाते हैं। तो भाइयों को मोटिवेट करने के लिए प्लीज आप लाइक कर दिया करो, आपका एक एक लाइक काफी मोटिवेट करेगा। और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करो और बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस करके रखो। ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स का ऑलराउंडर सेक्शन गाइस बहुत स्ट्रांग है। इसमें पहला नाम है एलिसा पेरी, फास्ट बॉलर है। अब देखिए ये ओपनिंग पे तभी आएगी अगर एलिसा हेली आज का मैच नहीं खेलती। अगर वो एलिसा हेली आज का मैच खेलेगी तो फिर ये ओपनिंग पे नहीं आएगी, ये मिडिल ऑर्डर में खेलेगी। और ये प्लेयर ऐसी है कि बॉलिंग बैटिंग कहीं भी पॉइंट देगी, बट पॉइंट जरूर देगी। आप देखिए एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, चालीस रन। India वुमेन्स के अगेंस्ट चौबीस विकेट ले जा चुकी है, साथ में तीन सौ सत्तावन रन है, कहीं से भी ड्रॉप करने वाली प्लेयर नहीं है। एलिसा गार्डनर की बात करूं गाइस, बहुत ही अच्छी फॉर्म में है गाइस, टीम के स्पिनर है, नंबर चार पे आएगी। और India वुमेन्स के अगेंस्ट सोलह मैच उन्नीस विकेट, चार सौ तेईस रन और लास्ट चार मैचों में अट्ठाईस रन, एक विकेट, उन्नीस रन, एक विकेट और पांच विकेट। तो दोनों ही गाइस डबल टिक वाली प्लेयर है, मेरे हिसाब से तो दोनों को ही रख लेना। और शटरलैंड देखिए मेरे हिसाब से तभी खेलेगी अगर हेली नहीं खेलती, अगर हेली आती है तो फिर शटरलैंड आज का मैच नहीं खेलेगी और ये उतनी अच्छी फॉर्म में भी नहीं है और India वुमेन्स के अगेंस्ट रिकॉर्ड उतना अच्छा भी नहीं है। तो यहाँ पे ये दो ही प्लेयर बढ़िया है, पैरी और गार्डनर, जिसके साथ अपन जा सकते हैं। यहाँ पे बात करें India वुमेन्स के ऑलराउंडर्स की, India वुमेन्स की तरफ से थोड़ा सा है ना ऑलराउंडर सेक्शन वीक लग रहा है, उतनी अच्छी फॉर्म में प्लेयर्स है नहीं। पूजा वास्तेकार की बात करूं, अभी आप लास्ट पांच मैचों में देखिए केवल दो विकेट इसको मिले और इस वेन्यू पर आप देखिए तीन मैच में केवल दो ही विकेट मिले, तो पूजा वास्तेकार उतनी फॉर्म में नहीं है। दीप्ति शर्मा की बात करूं तो ये भी थोड़ा सा अपना रिदम खो रही है। अगर आप देखिए लास्ट पांच मैचों में तो एक मैच में बड़े विकेट निकले तीन, बाकी जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट। बट इस वेन्यू पर रिकॉर्ड अच्छा है, दो मैच में चार विकेट मिले हैं। तो दीप्ति शर्मा को भी आज के मैच में रखना ही रखना है। बट एज ए कप्तान और वाइस कप्तान मैं आपको भी आगे बताऊंगा किसको बनाना है, वो थोड़ा सेफ रखना है। और देविका वैद्य उतनी अच्छी फॉर्म में है नहीं, लास्ट चार मैचों में दो ही विकेट मिले, तो यहाँ पे आज के मैच में हो सकता है देविका वैद्य खेले ना खेले, क्योंकि ये इनको कभी एक मैच में खिलाता है फिर ड्रॉप कर देते हैं, तो थोड़ा यहाँ पे कंफ्यूजन है। तो मुझे लग रहा है अभी के लिए यहाँ पे दीप्ति शर्मा ही मुझे एक बेस्ट चॉइस लग रही है, बाकी आप पूजा वास्तेकार को रखना चाहो तो रख सकते हो। अब यहाँ पे बात करें ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के बॉलर्स की, और इसके बाद अपन देखेंगे कौन सा बॉलर कितने ओवर्स कराएगा, पावर प्ले में कौन आएगा, डेथ में कौन आएगा, प्लेयर बैटल देखेंगे, फाइनल टीम देखेंगे और फ्री गिव अवे का क्वेश्चन आएगा। तो बहुत चीजें आने वाली है, तो वीडियो मिस मत करना, आपसे रिक्वेस्ट है, पूरा वीडियो देखिएगा। ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पे मेगान स्कट टीम की फास्ट बॉलर है और बहुत एक्सपीरियंस बॉलर है। आप देखिए 94 मैचेस का एक्सपीरियंस है इस प्लेयर को, और India वुमेन्स के अगेंस्ट 15 मैच 18 विकेट, हर मैच में इसको विकेट मिल रहा है। आप देखिए एक विकेट, चार विकेट, एक विकेट, दो विकेट डेफिनेटली रखने ला। ड्रेसी ब्राउन की बात करूं, फास्ट बॉलर है, ये भी गई हर मैच में एक दो एक दो विकेट लेती ही लेती है। और जॉर्जिया वारम इनकी सबसे इंपॉर्टेंट स्पिनर है।
आप देखिए लास्ट तीन मैचों में अब तक छह विकेट ले जा चुकी है India वुमेन्स के अगेंस्ट चार मैच तीन विकेट। और एलेना किंग मुझे नहीं लगता उतनी ज्यादा बढ़िया है, लास्ट चार मैचों से विकेट मिला नहीं है और India वुमेन्स के अगेंस्ट भी उतना अच्छा रिकॉर्ड यहाँ पे है नहीं। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से दो बॉलर है जिस पे मैं डबल टिक कर रहा हूं, जिसको आपको स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में रखना है। वो डबल टिक वाली प्लेयर है जॉर्जिया वारम और मेगान स्कट, जिसको आपको दोनों साइड रखना है। ड्रेसी ब्राउन को भी आप रख सकते हो, बट उस केस में आपको यह सोचना पड़ेगा कि क्या ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स के ही आज प्लेयर चलने वाले हैं, तो उस केस में फिर आप ड्रेसी ब्राउन को भी लेके तीन बॉलर्स के साथ जा सकते हो। अदरवाइज मेगान स्कट और जॉर्जिया वारम बेटर पिक है इसका आज के मैच के लिए। India वुमेन्स की बॉलिंग सेक्शन में देखिए एकमात्र बॉलर है जो काफी अच्छा कर रही है, जिसका नाम है रेणुका सिंह ठाकुर। फास्ट बॉलर है। लास्ट तीन मैचों में पांच एक एक, इस वेन्यू पर दो मैच खेली और एक विकेट मिला है। तो आपको बता दूं रेणुका सिंह ठाकुर को जो पांच विकेट मिले थे ना, वो पिच थोड़ा डिफरेंट था, ये पिच थोड़ा डिफरेंट है, तो उस चीज को देख लेना। इस वाले पिच पे उतना ज्यादा पेस और स्विंग नहीं है जो लास्ट पिच पे था, तो वो माइनस पॉइंट हो सकता है। बट रिसेंट फॉर्म के बेस पे आप रेणुका सिंह ठाकुर को डेफिनेटली रख लेना, क्योंकि India वुमेन्स की बॉलिंग सेक्शन उतना ज्यादा स्ट्रांग लग नहीं रहा, थोड़े से बॉलर उतनी अच्छे फॉर्म में है नहीं। और यहाँ पे राजेश्वरी गायकवाड़ अपनी फॉर्म के साथ जूझ रही है, लास्ट पांच मैचों में अभी तक एक विकेट मिला है। और शिखा पांडे की बात करूं, ये भी गई एक दो विकेट निकाल के दे देती है, बाकी उतने अच्छे टच में नहीं है। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है रेणुका सिंह ठाकुर ही एक बेस्ट बॉलर है, बाकी आप चाहो तो शिखा और राजेश्वरी के साथ भी जा सकते हैं, वो आपका डिसीजन होने वाला है। अब यहाँ पे बात करें India वुमेन्स और ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की तरफ से पावर प्ले और डेथ में कौन आएगा, क्योंकि 15 से 20 ओवर में आपने देखा है विकेट्स बहुत ज्यादा गिरते हैं और वो बॉलर अगर अपनी team में होगा तो कहीं ना कहीं अपने को पॉइंट ज्यादा देगा। अगर ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की तरफ से मैं देखूं तो मेगान स्कट और ए गार्डनर, ये दो प्लेयर ऐसी है जो 15 से 20 ओवर में बॉलिंग कराती है और वहां पे बहुत विकेट लेके जाती है, तो इन दोनों बॉलर्स को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, जरूर से रख लेना। बाकी कौन कितने ओवर कराएगा, देखिए लगभग सभी को बॉलिंग मिलेगी, बट मुझे लग रहा है ग्रेस हैरिस इसके chance कम है बॉलिंग मिलने के, और एनेला शटरलैंड भी मुझे मुश्किल लग रही है क्योंकि अगर एलिसा हेली आती है तो ये नहीं खेलेगी। India वुमेन्स की तरफ से देखिए गायकवाड़ और पूजा वास्तेकार को डेथ में बॉलिंग मिली थी बट विकेट नहीं मिले, तो यहाँ पे ये उतनी अच्छे फॉर्म में भी नहीं है। इनकी जगह आप India वुमेन्स की तरफ से रेणुका सिंह ठाकुर, दीप्ति शर्मा और शिखा पांडे, ये ऊपर के तीन बॉलर को रख सकते हो क्योंकि अपने पूरे कंप्लीट ओवर कराएगी तो chance है कि वहां पे विकेट निकाल के दे। तो रेणुका दीप्ति के अलावा अगर आपको एक और बॉलर India साइड से रखना है तो शिखा पांडे मेरे हिसाब से बेटर पिक हो सकती है, जिसके साथ आप जा सकते हैं।
जीएल के पंट प्लेयर आज के मैच के लिए कौन कौन हो सकते हैं? बैथ मुनी मैंने आपको बताया था India वुमेन्स के अगेंस्ट ये बहुत अच्छा करती है बैथ मुनी। इसके बाद एमसी ग्राथ है, रीचा घोष, क्योंकि मुझे लग रहा है India वुमेन्स के हो सकता है टॉप ऑर्डर्स के विकेट जल्दी गिर जाए तो मिडिल ऑर्डर में आके रीचा घोष एक अच्छी बैटिंग कर सकती है, एक अच्छी फॉर्म में है। तो रीचा घोष है, हरमनप्रीत कौर है और शेफाली वर्मा है। तो ये कुछ प्लेयर है जो पॉइंट करने वाले हैं आज के मैच के पॉइंट आउट से। ऑस्ट्रेलिया वुमेन्स की तरफ से ये प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, जिसमें से एलिसा एली मुझे लग रहा है कमबैक कर जाएगी और बाकी के chance यहाँ पे कम है। इसके अलावा India वुमेन्स की तरफ से ये प्लेयर है जो बेंच पे बैठे हुए हैं, जिसमें से इस वाले मैच में हो सकता है राधा यादव वापस से खेले, क्योंकि मुझे लग रहा है बड़ा मैच है, कमबैक कराया जा सकता है, क्योंकि देविका वैद्य उतना अच्छा कर नहीं रही, तो राधा यादव इस वाले मैच में खेल सकती है। प्लेयर बैटल देख लेते हैं कि क्या आज के मैच में वो प्लेयर है जो बैथ मुनी को आउट कर सकता है, क्या बैथ मुनी को आज के मैच में ड्रॉप कर दे ग्रैंड लीग के पॉइंट आउट से। तो आपको बता दूं बैथ मुनी दीप्ति शर्मा के अगेंस्ट बहुत स्ट्रगल करती है, चार बार आउट कर चुका है दीप्ति शर्मा ने, बट 105 बॉलें लिए। और दीप्ति शर्मा जब तक बॉलिंग कराने आती है ना, जब तक तो ये बहुत कुछ कर जाती है, तो मेरे हिसाब से इसको ड्रॉप मत करना। मैग लैनिंग को राजेश्वरी गायकवाड़ चार बार आउट कर चुकी है 40 बॉलों के अंदर, तो मैग लैनिंग फिर भी गाइस ड्रॉप करने वाली प्लेयर है, क्योंकि राजेश्वरी गायकवाड़ वो वार्ड के अगेंस्ट स्ट्रगल कर रही है, तो राजेश्वरी गायकवाड़ कहीं ना कहीं ग्रैंड लीग के पॉइंट आउट से रिस्क लेने वाली प्लेयर है। ग्रेस हैरिस को रेणुका सिंह दो बार आउट कर चुकी है। एलिसा पैली, गार्डनर, रीचा घोष, हरमनप्रीत कौर की गाइस सबका डेटा लिखा हुआ है, तो आप बिल्कुल रीड कर सकते हो और इसके अकॉर्डिंग अपनी टीम बेटर कर सकते हो कि इन प्लेयर्स के अगेंस्ट में ये बॉलर चल रहा है तो उस प्लेयर को ड्रॉप कर दो और उस बॉलर को रख लो जो इनका विकेट ले रहा है, तो कहीं ना कहीं उससे आपको बेटर टीम बनाने में हेल्प मिलने वाली है। अब गाइस आज के मैच के अपन फाइनल टीम देखेंगे, ग्रैंड लीग की टीम देखेंगे, कप्तान वाइस कप्तान का सिलेक्शन देखेंगे। उससे पहले आज के मैच का फ्री गिव अवे का क्वेश्चन, तो AU W versus I N W semifinal women's world cup 2023 का फ्री गिव अवे क्वेश्चन है कि आज के मैच में मैन ऑफ द मैच कौन सा प्लेयर रहने वाली है। उस प्लेयर का नाम बताना है जो आज के मैच में मैन ऑफ द मैच रहेगी। आंसर आपको कैसे देना है, comment सेक्शन में जाके देना है और आंसर देते समय तीन चीजों का ध्यान रखना है, वीडियो पे लाइक, चैनल सब्सक्राइब और Telegram sure expert support join, जिसका डिस्क्रिप्शन और comment में पहले नंबर का लिंक है, तो जरूर से जाके ज्वाइन करें, जरूर से जाके आंसर दे। सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है। देखिए गाइस आज के मैच की मैं फाइनल टीम दिखा रहा हूं, बाकी मैं इस वाली टीम में कुछ भी चेंज करूंगा ना, एक से दो, वो सब अपडेट आपको टेलीग्राम श्योर Expert Support पे मिल जाएगा, तो इस पे ज्वाइन होना जरूर से आप सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है। यूट्यूब के comment और डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर का ही लिंक है, बस क्लिक करना है, ज्वाइन हो जाना है, ताकि जो भी मैं लास्ट मोमेंट पे चेंज करूं, अपडेट करूं, उसका अपडेट आपको मिल जाए। इसलिए सबसे पहले विकेट कीपर सेक्शन में देखिए, मेरे हिसाब से ये दोनों प्लेयर ऐसी है जो India वुमेन्स के अगेंस्ट कहीं ना कहीं चलती है। एलिसा हेली और बैथ मुनी दोनों को रखा है।
यहाँ पे India की तरफ से स्मृति मंधाना और हरमनप्रीत कौर, ये दोनों आपको काफी एक्सपीरियंस वाली प्लेयर है जो India वुमेन से काफी टाइम से खेल रही है। प्रेशर सिचुएशन में कैसे खेला जाता है तो ये बेटर कर सकती है स्मृति मंधाना, हरमनप्रीत कौर। यहाँ पे मैग लैनिंग जो इनकी कप्तान है, मुझे लग रहा है काफी अच्छा करेगी। इसके अलावा ए गार्डनर, एलिसा पेरी जो बहुत ही अच्छी है अपनी बैटिंग बॉलिंग दोनों से। यहाँ पे दीप्ति शर्मा, ये भी मुझे लग रहा है काफी अच्छा करेगी। और यहाँ पे मैंने रखा है मेगान स्कट, जॉर्जिया वारम और रेणुका सिंह ठाकुर। तो ये मेरी लगभग टीम है गाइस आज के मैच की, जिस टीम के साथ मैं जाने वाला हूं। बाकी इसमें मैं कुछ भी चेंज करूंगा एक दो, वो सब आपको अपडेट मिल जाएगा। अब आपको दूसरी टीम भी दिखा देता हूं। ये देखिए गाइस सेकंड टीम है, आप ये वाली टीम भी यूटिलाइज कर सकते हो कि इस वाली टीम में मैंने क्या करा है। यहाँ पे गाइस मैंने देखिए बैथ मुनी को रखा है और बाई चांस एलिसा हेली नहीं खेलती है तो रीचा घोष यहाँ पे आ जाएगी। मिडिल ऑर्डर में India वुमेन्स की तरफ से अच्छा कर सकती है। यहाँ से India वुमेन्स के मैंने तीनों बैट्समैन रख लिए, स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा और जैमी रॉड्रिगेज। ये तीनों बैट्समैन India से रख लिए, स्मृति मंधाना, शेफाली और रॉड्रिगेज। बट यहाँ पे मैंने ऑस्ट्रेलिया के तीनों बॉलर भी रख लिए, स्कट, डी ब्राउन और जॉर्जिया वारम। यहाँ पे गार्डनर, दीप्ति शर्मा और एलिसा पेरी। तो ये वाली टीम भी आप यूटिलाइज कर सकते हैं as a differential grand league के पॉइंट आउट से आप सोच के बना सकते हो, जिसमें आपके पास रॉड्रिगेज है, शेफाली वर्मा है, रीचा घोष है, डी ब्राउन है, तो ये वाली टीम भी आप यूटिलाइज कर सकते हो। तो आप दोनों टीम में से जो बैच करेंगे आपको जा सकते हो। अब कप्तान और वाइस कप्तान के लिए कौन बढ़िया है, उससे पहले अगर आपने Exchange22 एप्लीकेशन को अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाइए, ऐप को डाउनलोड करिए और सिंपल ये बाय सेल करके यहाँ पे विनिंग कर सकते हो। कि बाय चांस अगर आपको लगता है कि आज के मैच में रेणुका सिंह अच्छा करेगी तो बाय चांस इसकी रेट मान लो अट्ठाईस रुपए। <coughs> वैसे ये अभी करंट रेट नहीं है, ये पहले की रेट है। और अगर आपने इसको अट्ठाईस रुपए में बाई किया और अगर इसने पॉइंट दिए पचास, तो पचास माइनस अट्ठाईस जो डिफरेंस आएगा वो आपका प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप बाई सेल करके यहाँ पे विनिंग कर सकते हो। बट इस ऐप पे थोड़ा सा वित्तीय जोखिम इंक्लूड है, कृपया अपने रिस्क पर खेले, संभल के खेले। कप्तान और वाइस कप्तान के लिए आज के मैच के लिए देखिए गार्डनर बढ़िया चॉइस है, बैथ मुनी भी बढ़िया कर सकती है। बाकी फाइनल मैं आपको कप्तान वाइस कप्तान टेलीग्राम पे शेयर करूंगा, आप वहां पे ज्वाइन करके रखना। तो INW versus AU-W semifinal T twenty women's world cup 2023 match detail preview वहीं खत्म होता है। और आप लोगों ने इस वीडियो को इतना टाइम दिया, प्यार दिया, उसके लिए आप सभी भाइयों का बहुत बहुत धन्यवाद। मैंने आपको बोला गाइस इस ऐप पे खेलो, वहां खेलो, देखो खेलना नहीं खेलना वो आपका डिसीजन है, मैं कहीं से भी उस चीज के लिए फोर्स नहीं कर रहा। आपकी इच्छा हो तो खेलो, अदरवाइज मत खेलो। मेरा काम आपको इन्फॉर्मेशन देना है, मेरा वीडियो इन्फॉर्मेटिव होता है। बट जाते जाते वीडियो पे लाइक कर जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर जाना और ऐसे ही वीडियो को देखते रहना। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल और नमस्कार।